अस्सलाम वालेकुम। मैं आपके अंगरखा जो मैंने आपको नेक्स्ट पहले वीडियो में आपको मैंने इसकी कटिंग बताई थी, इस वक्त मैं आपको इसकी स्टिचिंग बताऊंगी किस तरीके से मैं लेस यूज़ कर रही हूँ। ये देखें मैंने लेस इसकी ली है और इसको मैंने डायरेक्ट कपड़े पे रखा है और इसको मैं डायरेक्ट बिल्कुल सॉफ्ट हैंड से आप इसकी स्टिचिंग करें कि किस तरीके से देखें ये मैं स्टिचिंग कर रही हूँ। नहीं मैं कपड़े को नीचे जो मेरा कपड़ा इससे कि मैंने नेक इसके अंदर कटिंग करा हुआ था और ये देखें मैंने इस तरीके से इसको लिया और ये मैंने जब इसकी देखें मैंने इसको लेफ़्ट राइट साइड वाला जो एरिया है इसको मैं पहले स्टिच कर रही हूँ। इसके ऊपर लेस लगाई है। ये मेरी डोरी है, इसको मैंने डोरी को कट करा है। एक डोरी में जो है राइट साइड वाले हिस्से में लगाऊंगी, एक डोरी में लेफ़्ट साइड की फिटिंग में लगाऊंगी। और ये देखें आप इसके अंदर मैंने नोट लगा ली क्योंकि कटने के बाद ये खुलने लग जाएंगी। इस नोट से ये कि ये नोट लगाकर मैं डायरेक्ट इसके अंदर ही लेस के अंदर इसको ये रखा मैंने और इसकी फिर मैं <clears throat> ये इस तरीके से। और ये नोक पे जब आते हैं तो मैंने आपको बहुत सी वीडियो में अपनी आगे भी वीडियो में बताया कि नीडल को कभी भी आप जहाँ एंड हो रहा हो और टर्न करना हो, कपड़े को मूव करना हो तो आप नीडल उसके अंदर ही रहने दें ताकि आपका ये नहीं हो। ये देखिए आप इस तरीके से मैंने बिल्कुल बिल्कुल हल्के हाथों से मैंने इसको लेते हुए और किस तरीके से ये देखें मैं लेस बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से, क्योंकि यहाँ पे मैंने शेप दिया था, आपने देखा था कि मेरे अगर इधर से मैंने कपड़े को घसीटा या लेस को घसीटा तो मेरी वो सामने वाले जो फ्रंट का जो बिल्कुल देखें सॉफ्ट हैंड से आप इसको लगाएं ताकि आपका जहाँ और हल्का सा भी आ रहा हो आप बिल्कुल हल्का हाथ से इसको बनाएं कि कपड़े को मूव नहीं करें, इतना घसीटे नहीं, ताकि जो हमने कटिंग की हुई है वो इसमें डायरेक्ट हो। इसलिए कि मैंने देखा आपको एक तरीके से ये बताया कि मैंने इसके अंदर कोई फ्यूजिंग नहीं लगाई, कोई एक्स्ट्रा कपड़ा नहीं लगा रही। मैं आगे आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगी कि मैं डोरी पाइपिंग के साथ भी अंगरखा किस तरीके से बनाती हूँ, पलटावे पट्टी के साथ मैं कैसे बनाती हूँ। ये मैंने डायरेक्ट गोटे की लेस है, ये इंडियन लेस कहलाती है। इसको इस तरीके से हम देखें मैंने इसको एक सिलाई लगा के इसके अंदर बिठाया, फिर मैंने इसके ऊपर टर्न करके लब की सिलाई लगाई है।
ये इसके अंदर लपकी सिलाई इसके अंदर जब हमने इसके अंदर लगाई है, और ये देखें आप किस तरीके से, और मैंने इसको नोट को बिल्कुल अंदर ले लिया और ये मेरी मतलब अंगरखे की नोक है, तो इस तरीके से इधर मूव करा। या मैं इसके अंदर आपको हैदराबादी, लखनवी जो भी स्टाइल है, कितना बड़े स्टाइल में चेस्ट साइज़ के हिसाब से मैं आगे मज़ीद मेरी वीडियो आएंगी उसके अंदर मैं आपको बताऊंगी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर लाजमी करें, कमेंट्स करें। अगर मेरी वीडियो पे न्यू है तो Subscribe करें। आगे मेरी इस पे वीडियो एक मौजूद है चैनल पे जिसके अंदर मैंने इसकी कटिंग बताई है कि मैंने कम कपड़े के अंदर घेर वाली अंगरखा किस तरीके से बनाए गाउन के साथ। अब देखिए मैंने लेफ़्ट साइड राइट साइड वाले को तैयार करा था, ये लेफ़्ट साइड वाला है, इसका मैं नेक पे रख रही हूँ और इसकी मैं नेक से मतलब लेस लगा रही हूँ। और जो मैंने राइट साइड वाली थी कि ऊपर की साइड में मैं टर्न करूँगी तो उसकी मैंने नीचे से लेस लगाई थी, लेस को स्टार्ट करा था। और ये देखें मैंने बस इसको जहाँ तक के मुझको गले पे लेना है मैं इसकी वहाँ तक के इसकी सिलाई लूँगी और इसको मैं इसको रोक दूँगी। ये देखें मेरे सेंटर इधर आ चुका है और इसकी मैं यहाँ तक की सिलाई लगाऊंगी और इसको लेस को मैं यहीं से कट कर लूँगी। पूरी लेस मैं अंदर तक के की नहीं लगा रही हूँ। इस तरीके से मैंने इसको कट करा और इसको मैंने मूव करके मतलब नीट करने के लिए इसको मैंने टर्न कर दिया। अब जो मेरा ये इधर कपड़ा बच रहा है, मैं इसके ऊपर डायरेक्ट तो मैं सिलाई नहीं लगाऊंगी, इधर मैं आड़ी पट्टी काटूंगी, इस पट्टी को इस साइड पे लगाऊंगी क्योंकि ये मेरा तिरछा है, तो मैं इधर सीधी पट्टी नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये नेक है। नेक के अंदर अगर आप ज़रा सी भी ऊपर नीचे करते हैं तो नेक में आपके ख़राबी हो जाएगी। और ये नेक मेरा इस तरीके से तैयार हो गया। एक तरफ से मैं इसको सेवन इंच पे मैं लेफ़्ट साइड से ले गई थी, पर नी फ्रंट वाली जो मेरा राइट साइड वाला नेक था वो नाइन इंच पे था। इस तरीके से हमने लेस को ख़त्म करा। और ये देखें मैंने इसके अंदर आड़ी पट्टी कट करी हुई है और इस आड़ी पट्टी को मैं किस तरीके से इसके ऊपर रखा मैंने। इसी तरीके से दो सिलाइयों से मैं इस आड़ी पट्टी को भी लगा रही हूँ। बेल भी मैंने दो सिलाइयों से लगाई है। आप ज़्यादा सिलाइयाँ जब इस साइड पे हो तो आप इस पर ज़्यादा सिलाइयाँ नहीं लगाएं, कोशिश करें कि कम से कम, और अगर आपकी ज़्यादा लग भी रही हैं और जहाँ पलटावे का मसला हो तो वहाँ आप हैंड एम्ब्रॉयडरी हैंड तुरपाई करें।
जिससे कि आपके कपड़े में खिंचाव नहीं आता। और हम सिलाई पे सिलाई लगाते हैं तो उसमें हमारे कपड़े में खिंचाव आता है। और ये देखें इस तरीके से मैंने इसको इधर मूव करा और इसको लगाते हुए इस तरीके से इसको, और ये ये देखें आप, इसकी बिल्कुल लब पे मैंने इसकी सिलाई लगा ली। इसके अंगरखे की मैंने सेटिंग करी फिटिंग लगाने के बाद कि मेरा ये कहाँ तक के आ रहा है, किस तरीके से आ रहा है। आप फिटिंग लगा लें, फिटिंग की सिलाई लगाकर फिर आप अंगरखे कुछ सेटिंग करें, क्योंकि ये परफेक्ट कटिंग हुआ हुआ है। और इसकी जैसे मैंने इसकी कटिंग करी थी, ये इसी तरीके से आया है। और ये आप ये देख सकते हैं, मैंने इधर इधर इसका हुक लगाया है, यहाँ पे इधर मैं हुक लगाऊंगी और इसको मैं इसको बिल्कुल चेक कर रही हूँ कि ये बिल्कुल ओके है, मेरा आ रहा साइज़ में भी सही आ रहा है, गला भी मेरा आगे पीछे नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से मैंने ये लेस लगा के और फिटिंग लगाई है। फिटिंग लगा के मैंने इसका नेक तैयार करा है कि इसकी फ़िटिंग में ये बिल्कुल ओके है। और जिस तरीके से मैंने कटिंग की थी, एक ही दफ़ा में नीट कटिंग करी है और ये हमारा नेक इसके अंदर बिल्कुल ओके है। ये नहीं कि मैंने राइट लेफ़्ट रखा है। अगर मैं इसको मैं टाइमिंग के हिसाब से बताऊं तो जब हमारी कटिंग बिल्कुल ओके करी हुई होगी तो हमें बहुत कम के आधा घंटा भी मैं बोलूँ इसमें ज़्यादा लगेगा आपको सीने में। तो ये बहुत जल्दी तैयार हो जाता है। पर सबसे पहले हमें सिर्फ इसकी कटिंग देखनी होती है कि कटिंग हम इसकी परफेक्ट कर रहे हैं। और जो नीचे घेर का मसला है तो हमने घेर हमेशा जब आप उस पर लेस लगाएंगे कुछ भी करें तो आप उसको आप एक बराबर रखें कि हमारी फ़िटिंग लाइन हो, ये सब कुछ, कोई कोना नीचे से लटक तो नहीं रहा, उसको एक दफ़ा ट्रिम लाजमी कर लें, उसको अच्छे से एक दफ़ा चेक ज़रूर कर लें कि हमने घेर, क्योंकि जब हम शेफून या इस तरीके के कपड़े सीते हैं तो अमूमन जो नीचे की साइड पे जो होता है वो उसमें आड़ापन आ रहा होता है या तो डीप कर रहे होते हैं, तो हम इसको इक्वल देखेंगे। इसमें मैंने गले का साइज़ भी चेक करा इस तरीके से जो मैं इनर में बनाऊंगी, ऐसा ना हो कि इनर से मेरा गला बड़ा हो जाए, भाई जो हमारा कोट का साइज़ है साइडों से गला नहीं निकले। फिर हम इसको चिट बटन से भी हम इसको लगा सकते हैं, कोट पे लगा लें चिट बटन और इनर पे लगा लें। मैंने इसमें गले में साइज़ रखा है कि हाँ मेरा इतना मतलब परफेक्ट साइज़ है जो कि मैं साढ़े पाँच इंच का इनर का गला डीप रखूँगी। बाकी चौड़ाई मैंने इसके गले के हिसाब से रखी है। ये देख लें मैंने इसके अंदर गले के अंदर नाप लिया, इसका सेंटर रखकर।
और इसी तरीके से आप देख लें ये मेरा। और फिर मैं इसकी फिटिंग के अंदर इसकी आ, मतलब नाप करके नीचे से इसको नीट करूँगी। ये देखें आप इस तरीके से, देखें मेरे एक साइड से निकल रहा था, तो ये देखें इस तरीके से हम इसको बिल्कुल बराबर रखेंगे कि हमारे ये कोने भी लटक रहे हैं। ये देखें एक साइड से निकल आया कपड़ा, एक बराबर कटिंग के बाद भी इसको एक दफ़ा हम जब इसको फ़ाइनल करेंगे, फ़ाइनल हमारी फिटिंग और ये सब बिल्कुल ओके आ रही है, तो हम इसको एक दफ़ा इसकी एक एक कटिंग कर लेंगे घेर की। और जिस तरीके से मैंने लेस आपको बताई थी, मैंने इसी तरीके से इसकी दामन में भी, इसके घेर में लेस ऐसी ही पलटी है, डायरेक्ट ना कोई कपड़ा लगाया ना कुछ लगाया, डायरेक्ट मैंने इसी के अंदर पलटी, आप देख सकते हैं ब्यूटीफुल। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर लाजमी करिएगा। मेरे चैनल पर न्यू है तो Subscribe करिएगा ताकि मेरी न्यू वीडियो आने पर आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। मेरा instagram अकाउंट और facebook अकाउंट भी आप उसके ऊपर मुझे फॉलो करें। अगर कुछ सीखना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट्स करें। बहुत प्यारा लगता है ये पहनने में, खूबसूरत लगता है, बच्चियों पे अच्छा लगता है। आप अपने साइज़ के हिसाब से बना सकते हैं। मैंने इसकी नोक की डीप आपको बताई है कि जो आपका चेस्ट साइज़ हो उसके साथ रख सकते हैं। ये मेरा बिल्कुल रेडी हो चुका है। मैंने इसका इनर अलग से सिया था, इसका इनर अल, अलग से वेयर किया जाएगा। उसके अंदर आप चाहें तो स्लीव्स में अस्तर वाली स्लीव्स लगाएं या ना लगाएं, या विदाउट स्लीव्स लेस कर दें उसको। और उससे ये होता है कि आप बाद में भी नॉर्मली उस इनर को पहन सकते हैं, कोट ऊपर से अलग से पहन सकते हैं।
एक बटन आप इस साइड पे आगे की नोक जहाँ पे आपकी दोनों मिल रही हो उधर एक बटन लाजमी लगाएं और एक हुक वहाँ पर आ गया है। और इसको पहन के एक दफ़ा ट्राई करके फिर आप अपने हिसाब से भी लगा सकते हैं button. Thank you so much.